बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Hina food secrets. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिना आटा गूंदे ज़बरदस्ती गोल रोटी बनाने का आसान तरीका। ये बहुत ही आसान रेसिपी है। आगे बढ़ने से पहले आप अगर hina food secrets से पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे मैंने लिया है मैदा, जिसकी मिकदार है एक कप, और साथ ही मैं इस्तेमाल करूँगी आधा कप आटे का। आटा नॉर्मल चक्की में पिसा हुआ है, वही वाला आटा जो कि हम नॉर्मल घर में इस्तेमाल करते हैं वही मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूँगी। दोनों अज्जा को सबसे पहले छान लेना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं मैदे को छानूंगी। मैदे को छान लेने के बाद आधा कप जो आटा लिया था उसको छान लूँगी। इस तरीके से अगर आप चपातियाँ बनाएंगे तो ये गोल भी बनेंगी और फूली फूली भी बनेंगी, बहुत ही आसानी से बना लेंगे। आटा गूंदने की झंझट से आपको आज़ादी मिल जाएगी। तो लीजिए यहाँ पे आटा भी मैंने छान लिया है। दोनों अज्जा को छान लेने के बाद इसमें डालेंगे नमक, हस्बे ज़रूरत हस्बे जायका। नमक डाल लेने के बाद इसको मिक्स कर लेना बहुत ज़रूरी है। इन तीनों अज्जा को मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी मैं यहाँ पे लूँगी नीम गर्म पानी, बहुत ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, बस पानी थोड़ा थोड़ा डाल के हम इसको हैंड मिक्सर की मदद से मिक्स करते जाएंगे। पानी इतना डालना है कि हमारे पास इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी ज़्यादा रनी हो जाए। तो यहाँ पे मुझे इस बैटर को प्रिपेयर करने के लिए पानी की मिकदार ज़रूरत पड़ी वो तकरीबन डेढ़ कप था। इसको इतने अच्छे तरीके से मिक्स करना है कि इसमें कोई भी गुठली बाकी ना रहे। ये देखिए यहाँ पे अभी इसके ऊपर गुठलियाँ नज़र आ रही हैं आपको, तो यहाँ पे अभी गुठलियाँ मौजूद हैं। तो अच्छे से हम इसको मज़ीद मिक्स करेंगे। इतना मिक्स कर लेना है कि जो आपके पास बीटर है जिसका आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसमें गुठली भी नज़र ना आए। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त तरीके से इसको मिक्स किया है कि कोई गुठली अब मौजूद नहीं है। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद जब गुठलियाँ ख़त्म हो जाएंगी तो इसमें डालेंगे एक खाने का चम्मच cooking oil. Cooking oil add कर लेने के बाद इसको कर लेना है मिक्स। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी कितनी रनी है आप देख सकते हैं। अब चलेंगे नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे मैं इस्तेमाल कर रही हूँ नॉन स्टिक पैन का, जिसमें बहुत ही कम मिकदार में ऑयल की ज़रूरत पड़ेगी। तो तकरीबन मैंने आधा खाने का चम्मच कुकिंग ऑयल ऐड किया है। वो ऐड कर लेने के बाद अच्छे से इसको पूरे के पूरे नॉन स्टिक तवे के ऊपर फैला दिया है। और उसके बाद हम इस बैटर को डालेंगे जो हमने तैयार किया है चपाती के लिए। ये देखिए इस तरीके से चपाती के लिए जो हमने बैटर डाला है उसको ऐड किया है। ऐड कर लेने के बाद थोड़ा सा हम इसको फैला लेंगे इस तरह हिला जुला कर। इसके किनारे देख सकते हैं आपको नज़र आ रहे हैं कि ये पकने शुरू हो गए हैं। तो हम इसकी साइड बदल लेंगे, साइड बदल के हम इसको पका लेंगे। इस तरीके से इस चपाती को उलट पुलट करके पकाते जाना है। ये देखिए कितने ज़बरदस्त तरीके से फूली जा रही है। तो बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपके साथ शेयर किए हैं बिना आटा गूंदे आसान सा फुल्का, आसान सी चपाती बनाने का आसान तरीका। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इस रेसिपी को ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा। तो इस तरीके से फूले फूले आप फुलके आराम से बना सकते हैं। तो इस तरीके से बाकी के तमाम मैं फुलके तैयार कर लूँगी। देखिए बिल्कुल आसानी से आपने इसको फैला लेना है। फैला लेने के बाद आप इसको पकने देंगे। जब एक साइड से पकना शुरू हो जाएगा तो आपने आसानी से उसकी साइड को बदल लेना है।
तो लीजिए यहाँ पे आसान फूले फूले फुलके तैयार हो चुके हैं, जो कि बिल्कुल गोल हैं, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, आप आसानी से बना सकते हैं अगर आप पहली बार भी बना रहे हैं। तो बस इस वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए। चैनल hina food secrets पर अगर आप पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए बेल बटन के साथ, ताकि न्यू नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिलते रहें। मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने नरम हैं। ये देखिए आसानी से रोल हो रहे हैं, कोई हार्ड नहीं है, कोई सख्त नहीं है, बहुत ज़्यादा पतले भी नहीं है, बहुत ही नरम चपातियाँ ये तैयार हो चुकी हैं। अगर आपको ये रेसिपी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फीडबैक अपना हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, खुश रहिए, खुश रखिए। इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद मज़ीद रेसिपीज़ की तरफ मूव कीजिए और देखिए। अल्लाह हाफिज़।